नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम KVS PGT commerce का प्रीवियस ईयर एग्जाम लेकर आए हैं, जो कि 23 दिसंबर 2018 का है। दोस्तों संभावना है कि इस एग्जाम से बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो जाएं, तो आप इस प्रश्न पत्र को अच्छे से कर लें। तो चलिए दोस्तों आज के प्रश्न पत्र को शुरू करते हैं।
प्रश्न एक, निम्न में से कौन सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका नहीं है? इसके ऑप्शन है अ आधारभूत संरचना में विकास, बी लाभ कमाने वाली क्षमता का विकास, सी आर्थिक शक्ति के अति संकेंद्रण को रोकना, डी देश के निर्यात में विस्तार करना। इसका सही उत्तर है लाभ कमाने वाली क्षमता का विकास। प्रश्न दो, कमियों के प्रबंधन हेतु मानव संसाधन की रणनीतिक पहल कौन सी है? इसके ऑप्शन है अ बाह्य स्रोतकृत कार्य को घटाना, बी कर्मचारियों का प्रशिक्षण, सी चर वेतन योजना अपनाना, डी दूसरी कंपनी को कार्य की उपसंविदा देना। इसका सही उत्तर है कर्मचारियों का प्रशिक्षण। प्रश्न तीन, निम्न में से समन्वय की विशेषता कौन सी नहीं है? इसके ऑप्शन है अ यह एक सतत प्रक्रिया है, बी यह सभी प्रबंधकों का उत्तरदायित्व है, सी यह प्रबंध का सार है, डी इसमें संगठन के लक्ष्यों पर विचार किया जाता है तथा व्यक्तिगत लक्ष्यों पर विचार नहीं किया जाता। इसका सही उत्तर है इसमें संगठन के लक्ष्यों पर विचार किया जाता है तथा व्यक्तिगत लक्ष्यों पर विचार नहीं किया जाता। प्रश्न चार, निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक कथन सही है? इसके ऑप्शन है अ एकल स्वामित्व व्यवसाय के नियमन के लिए अलग से कोई कानून नहीं है, बी एकल स्वामित्व व्यवसाय के मालिक का सीमित दायित्व होता है, सी परिवार के सभी वयस्क सदस्यों द्वारा संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय का नियंत्रण किया जाता है, डी संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय के सभी सदस्यों का दायित्व असीमित है। इसका सही उत्तर है एकल स्वामित्व व्यवसाय के नियमन के लिए अलग से कोई कानून नहीं है। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? इसके ऑप्शन है अ साझेदारी उन व्यक्तियों के बीच संबंध है जिन्होंने उनमें से किसी एक द्वारा चलाए जाने वाले व्यवसाय के लाभ में हिस्सा लेने के लिए समझौता किया है। बी व्यवसाय को एक टीम के रूप में चलाने से उत्पन्न जोखिम को साझेदार वहन करते हैं।
सी एक साझेदारी फर्म को अपने खातों को प्रकाशित करना वैधानिकता अपेक्षित नहीं है। डी कंपनीज एक्ट 2013 की धारा 464 के अनुसार साझेदारी में साझेदारों की अधिकतम संख्या 100 हो सकती है। इसका सही उत्तर है साझेदारी उन व्यक्तियों के बीच संबंध है जिन्होंने उनमें से किसी एक द्वारा चलाए जाने वाले व्यवसाय के लाभ में हिस्सा लेने के लिए समझौता किया है। प्रश्न छः, गार्डन लिमिटेड ने दस रुपये प्रत्येक वाले 450 अंश जो एक रुपया प्रत्येक के प्रीमियम पर जारी किए थे तथा जिन पर आठ रुपये प्रीमियम सहित याचित किए जा चुके थे एवं छह रुपये प्रीमियम सहित भुगतान किए जा चुके थे, जब्त किए। इनमें से 350 अंश आठ रुपये प्रति अंश प्रदत्त मानते हुए सात रुपये प्रति अंश में पुनर्निर्गमित किए गए। पूंजी संचय खाते में कितनी धनराशि जमा की जाएगी? इसके ऑप्शन है अ एक हजार तीन सौ रुपये, बी एक हजार चार सौ रुपये, सी एक हजार पाँच सौ रुपये, डी एक हजार छः सौ रुपये। इसका सही उत्तर है एक हजार चार सौ रुपये। प्रश्न सात, निधि प्रवाह विवरण एक अध्ययन है। इसके ऑप्शन है अ लाभदायकता में परिवर्तन का, बी निवेशों में परिवर्तन का, सी कार्यशील पूंजी में परिवर्तन का, डी रोकड़ स्थिति में परिवर्तन का। इसका सही उत्तर है कार्यशील पूंजी में परिवर्तन का। प्रश्न आठ, एशिया में प्रथम स्कंध विपणी 1875 में स्थापित किया गया था। इसके ऑप्शन है अ टोक्यो में, बी शंघाई में, सी बीजिंग में, डी मुंबई में। इसका सही उत्तर है मुंबई में। प्रश्न नौ, मुद्रास्फीति के दौरान कोई देयता खाता जिसमें स्थिर शेष हो दर्शाता है। इसके ऑप्शन है अ क्रय शक्ति हानि यदि मद गैरमौद्रिक देयता हो, बी क्रय शक्ति लाभ यदि मद मौद्रिक देयता हो, सी क्रम शक्ति हानि यदि मद मौद्रिक देयता है, डी क्रय शक्ति लाभ यदि मद गैरमौद्रिक देयता है। इसका सही उत्तर है क्रय शक्ति लाभ यदि मद मौद्रिक देयता हो। प्रश्न दस, विश्व बैंक का वास्तविक नाम है। इसके ऑप्शन है अ अंतर्राष्ट्रीय बैंक, बी नियमन एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय बैंक, सी विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय बैंक, डी पुनर्निर्माण एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय बैंक। इसका सही उत्तर है पुनर्निर्माण एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय बैंक। प्रश्न बारह, जांच लागत आकलन।
इसके ऑप्शन है अ अत्यधिक आवृत्तिमूलक है, बी को तब लागू किया जाता है जब सामग्री लागत तथा श्रम लागत की जांच संख्या ऑर्डर नंबर द्वारा पहचान हो सकती हो, सी को विशिष्ट औद्योगिक उपस्कर निर्मात्री संयंत्रों में लागू नहीं किया जाता है, डी को वहां लागू किया जाता है जहां विभिन्न स्थलों पर बड़े पैमाने पर ठेके दिए जाते हों। इसका सही उत्तर है को तब लागू किया जाता है जब सामग्री लागत तथा श्रम लागत की जांच संख्या ऑर्डर नंबर द्वारा पहचान हो सकती हो। प्रश्न तेरह, निम्नलिखित में से लागत लेखांकन का कार्य कौन सा है? इसके ऑप्शन है अब पूरे व्यवसाय के लाभ अथवा हानि की जानकारी देना, बी विभिन्न उत्पाद रेखाओं की इकाई लागतों तथा लाभ हानि की जानकारी देना, सी संयंत्र तथा मशीनरी का मूल्य दर्ज करना, डी व्यवसाय के आर्थिक संसाधनों तथा दायित्वों की जानकारी प्रदान करना। इसका सही उत्तर है विभिन्न उत्पाद रेखाओं की इकाई लागतों तथा लाभ हानि की जानकारी देना। प्रश्न पंद्रह, ट्रेजरी बिल अल्पकालीन उधारियों का एक ऐसा प्रलेख है जो एक वर्ष से कम अवधि में परिपक्व होता है। इसका उपयोग किया जाता है। इसके ऑप्शन है अ राज्य सरकार द्वारा, बी केंद्र सरकार द्वारा, सी व्यावसायिक बैंकों द्वारा, डी गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों द्वारा। इसका सही उत्तर है केंद्र सरकार द्वारा। प्रश्न सोलह, पशुपालन उद्योग, मुर्गी पालन उद्योग तथा मत्स्य पालन उद्योग किस प्रकार के उद्योगों में आते हैं? इसके ऑप्शन है अ निष्कर्षण उद्योग, बी द्वितीय उद्योग, सी जन्निक उद्योग, डी प्रक्रियण उद्योग। इसका सही उत्तर है जन्निक उद्योग। प्रश्न सत्रह, जीवन बीमा के अनुबंध में निम्न में से कौन सा सिद्धांत लागू होता है? इसके ऑप्शन है अ बीमा योग्य हित, बी अधिकार समर्पण, डी अंशदान, सी क्षतिपूर्ति। इसका सही उत्तर है बीमा योग्य हित। प्रश्न अठारह, मीना ने 29 अगस्त 2018 को परवीन पर एक माह हेतु एक बिल लिखा। बिल की देय तिथि होगी। इसके ऑप्शन है अ एक अक्टूबर 2018, बी दो अक्टूबर 2018, सी 29 सितंबर 2018, डी 3 अक्टूबर 2018। इसका सही उत्तर है 1 अक्टूबर 2018। प्रश्न 19। अनिल ने चिंकी के पक्ष में दस हजार रुपये के एक बिल का बेचन किया। यह बिल बिजेंद्र पर लिखा गया था। देय तिथि पर बिजेंद्र ने बिल का भुगतान कर दिया। देय तिथि पर बिजेंद्र अपनी लेखा पुस्तकों में किस खाते को नामे करेगा? इसके ऑप्शन है अ प्राप्य विपत्र खाता, बी देय विपत्र खाता, सी चिंकी का खाता, डी अनिल का खाता। इसका सही उत्तर है देय विपत्र खाता। प्रश्न 21। 1 अप्रैल 2017 को 10 लाख रुपए की एक मशीन खरीदी गई तथा 1 अक्टूबर 2017 को 4 लाख रुपए की एक नई मशीन खरीदी गई। यदि हासिल शेष विधि से 20% प्रव ह्रास प्रभारित किया जाए तो 31 मार्च 2018 को मशीन खाते का शेष होगा। इसके ऑप्शन है अ ग्यारह लाख बीस हजार रुपये, बी तेरह लाख बीस हजार रुपये, डी बारह लाख रुपये, सी ग्यारह लाख साठ हजार रुपये। इसका सही उत्तर है 12 लाख। प्रश्न 22। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? इसके ऑप्शन है अ विज्ञापन रणनीति में विज्ञापन संदेश सृजित करने का तत्व विद्यमान होता है, बी विज्ञापन रणनीति का विज्ञापन मीडिया के चयन से कोई संबंध नहीं है, सी विज्ञापन मिश्रण में मूल्य पर विचार नहीं किया जाता, डी बाजार वह स्थान है जहां वस्तुओं एवं सेवाओं को बेचा जाता है एवं प्रदान किया जाता है। इसका सही उत्तर है विज्ञापन रणनीति में विज्ञापन संदेश सृजित करने का तत्व विद्यमान होता है। प्रश्न 23। भारत सरकार द्वारा देश में वस्तु एवं सेवा कर लागू किया गया। इसके ऑप्शन है अ 1 जनवरी 2017 से, बी 1 अप्रैल 2017 से, सी 1 जुलाई 2017 से, डी 9 नवंबर 2016 से। इसका सही उत्तर है 1 जुलाई 2017 से। प्रश्न 24। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? इसके ऑप्शन है अ किराया, प्रकाश तथा पर्यवेक्षण लागत सामान्य लागत है, संयुक्त लागतों को, बी प्रभाजन का आधार अपनाकर प्रभाजित नहीं किया जा सकता है, सी लागत निर्धारण में लागत केंद्रों के व्यय का आवंटन और प्रभाजन शामिल नहीं है, डी उत्पादन लागत में उत्पादन की प्राथमिक पैकिंग लागत शामिल नहीं है। इसका सही उत्तर है किराया, प्रकाश तथा पर्यवेक्षण लागत सामान्य लागत है, संयुक्त लागतों को। प्रश्न 25।
यह एक बाजार है जहां कम जोखिम वाले, असुरक्षित तथा अल्पकालीन ऋण प्रलेख, जो अत्यंत तरल होते हैं, निर्गमित तथा प्रतिदिन सक्रियतापूर्वक व्यवहारित किए जाते हैं। यह बाजार कहलाता है। इसके ऑप्शन है अ प्राथमिक बाजार, बी द्वितीय बाजार, सी मुद्रा बाजार, डी पूंजी बाजार। इसका सही उत्तर है मुद्रा बाजार। प्रश्न 26। निम्न में से व्यवसाय के सामाजिक उत्तरदायित्व का प्रकार कौन सा नहीं है? इसके ऑप्शन है अ पेशेवर उत्तरदायित्व, बी विवेकाधीन उत्तरदायित्व, सी नीतिपरक उत्तरदायित्व, डी आर्थिक उत्तरदायित्व। इसका सही उत्तर है नीतिपरक उत्तरदायित्व। प्रश्न 27। नए ऋणपत्र जारी करने का निर्णय है। इसके ऑप्शन है अ पूंजी बजटिंग निर्णय, बी प्रचालन निर्णय, सी वित्तीय निर्णय, डी निवेश निर्णय। इसका सही उत्तर है वित्तीय निर्णय। प्रश्न 28। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? इसके ऑप्शन है अ व्यक्तित्व कभी नहीं बदलता, बी अनुभव प्राप्त करने के लिए तैयार रहना व्यक्तित्व का वह आयाम है जो व्यक्ति की कल्पना, संवेदना तथा जिज्ञासा की विशेषता बतलाता है, सी व्यक्तित्व उन तरीकों का योग है जिसमें व्यक्ति अन्य के साथ प्रतिक्रिया करता है परंतु अन्य के साथ अंतःक्रिया नहीं करता, डी व्यक्तित्व के प्रकार तथा व्यावसायिक वातावरण के जाता बीच दुरुस्ती फिट से आवर्त निर्धारित नहीं किया। इसका सही उत्तर है अनुभव प्राप्त करने के लिए तैयार रहना व्यक्तित्व का वह आयाम है जो व्यक्ति की कल्पना, संवेदना तथा जिज्ञासा की विशेषता बतलाता है। प्रश्न 29। निम्न में से कौन सही है? इसके ऑप्शन है अ व्यापारिक उधार वित्त का लागत मुक्त स्रोत है, बी व्यावहारिक उधार अंतर्निहित लागत है, सी फर्म के क्रय में वृद्धि होने से व्यापारिक उधार में कमी होती है यदि अन्य बातें अपरिवर्तित रहें, डी आस्थगित आय में वृद्धि होने से फर्म की ता लिक्विडिटी में कमी होती है। इसका सही उत्तर है व्यावहारिक उधार अंतर्निहित लागत है। प्रश्न 30। वित्तीय विवरणों के विश्लेषण में सम्मिलित है। इसके ऑप्शन है अ समरूप विवरण, बी रोकड़ प्रवाह विश्लेषण, सी प्रवृत्ति विश्लेषण, डी क्षैतिज विश्लेषण। इसका सही उत्तर है क्षैतिज विश्लेषण। प्रश्न 31।
निम्नलिखित में से कौन वित्तीय विवरणों के विश्लेषण का एक प्रयोजन उद्देश्य नहीं है? इसके ऑप्शन है अ फर्म की वर्तमान लाभप्रदता तथा प्रचालनात्मक दक्षता का आकलन करना, बी फर्म द्वारा अपने कर्ज चुकाने की सक्षमता का आकलन करना, सी तुलनपत्र द्वारा वित्तीय स्थिति तथा लाभहानि खाते द्वारा लाभप्रदता दर्शाना, डी फर्म की लाभप्रदता। इसका सही उत्तर है तुलनपत्र द्वारा वित्तीय स्थिति तथा लाभहानि खाते द्वारा लाभप्रदता दर्शाना। प्रश्न बत्तीस। एक अलाभकारी संगठन द्वारा आय एवं व्यय खाता बनाए जाने का आधार है। इसके ऑप्शन है अ रोकड़ आधार, सी व्यय आधार, बी प्राप्ति आधार, डी उपार्जन आधार। इसका सही उत्तर है उपार्जन आधार।
दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव है या फिर इस आपको किसी और टॉपिक को वीडियो चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। धन्यवाद।